ओम धन्वंतरय नमः। All India Ayurveda PG entrance test 2022 15th of October को है, सैटरडे है उस दिन। Admit card के लिए स्टूडेंट्स का प्रतीक्षा जो है वो अंत हुआ है। फाइनली आज कुछ ही समय पहले नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा Admit card सबका रिलीज हो गया है, तो उसके बारे में कुछ अभी जानेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि admit card of candidates appearing for the examination are hosted on aiapget.nta.nic.in। इस वेबसाइट से हमको डाउनलोड करना है Admit card. कैसे करेंगे? Admit cards can be downloaded using your application form number and date of birth. इस चीज़ का ध्यान रखना है कि Admit card डाउनलोड करते समय हमको एप्लीकेशन फॉर्म नंबर डालना है और उसके साथ साथ डेट ऑफ बर्थ भी डालना है, राइट। उसके नेक्स्ट आप देखो, The admit card is issued provisionally to the candidates subject to the fulfillment of the eligibility conditions. Admit card सबको इशू हो चुका है as per the eligibility conditions, और आज के समय में जो आपका एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो मेनली दो है। एक है by the end of December, means by the thirty first of December your rotational internship should be completed. Second is कि आपने जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। उसके आधार पर आपको प्रोविजनल Admit card जो है वो इशू हो चुका है। Admit card will not be sent by post. Admit card आपको कल ही डाउनलोड करना पड़ेगा, बाई पोस्ट ये आपके पास आएगा नहीं। और एग्ज़ाम सैटरडे को दिन है और आज का दिन है वेडनेसडे, तो बीच में थर्सडे और फ्राइडे दो ही दिन है, तो आपके लिए सबसे बढ़िया यही है कल आप Admit card को डाउनलोड कर लो। Candidate must not mutilate the admit card or change any entry made therein. आपका Admit card को आप डाउनलोड करने के बाद उसमें कुछ भी लिखना नहीं है, कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, आज इट इज आपको संभाल के रखना है। Issue of admit card however shall not necessarily means acceptance of eligibility which shall be further scrutinized at subsequent stages of the admission process. आपको Admit card को संभाल के रखना है, और आपको Admit card इशू कर दिया गया है, इसका अर्थ ये नहीं है कि आप अगर मेरिट में आते हो तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। Before the process of admission आपका फिर से स्क्रूटिनाइज किया जाएगा। आपका जो information you have already filled in your form, तो वो सारे चीज़ को फिर से स्क्रूटिनाइज किया जाएगा। उसके बाद ही जाके डिसीजन लिया जाएगा कि whether you are eligible for admission और not. Candidates are advised to preserve a copy of their admit card in good condition for future reference. तो आपको Admit card को संभाल के रखना है, आपको दो कॉपी Admit card का डाउनलोड करना है और सबसे बेस्ट यही रहेगा कि आप अपना Admit card का फोटो खींच के अपने मेल में ही उसको अपलोड कर लो। और Admit card में कुछ भी लिखना नहीं है, उसको बड़े यत्न के साथ आपको उसको कैरी करना है। जिन लोगों को Admit card डाउनलोड करने में दिक्कत होती है या आपका Admit card डाउनलोड नहीं हो पा रहा है तो नीचे उन लोगों ने हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं, तो इस नंबर में आपको कांटेक्ट करना है। इस नंबर में आप उनको कांटेक्ट कर सकते हैं, उनका हेल्प आप ले सकते हैं। Wish you all the best, God bless you. आप सभी लोग सफलता अचीव करो, आपके एग्जाम में आप सभी लोग सक्सेसफुल बनो, यही धन्वंतरी से कामना है, प्रार्थना है।